जय श्री राम, जय सीताराम। स्थिर लगन का पूजा कब करना चाहिए? दीपावली में, जिससे व्यापार में बढ़ोतरी हो। 12 नवंबर 2023 दिन रविवार दोपहर में कुंभ लगन जो स्थिर लगन के रूप में प्राप्त हो रहा है, इसमें व्यापारी वर्ग बारह बजकर पैंतालीस मिनट से दो बजकर सोलह मिनट के बीच में विधि विधान से गणेश जी, महालक्ष्मी, कुबेर का विधि विधान से पूजन करें। उनके व्यापार में उन्नति होगी, उनके कार्य क्षेत्र में बढ़ोतरी होगी और उनकी सारी मनोकामना धीरे धीरे पूर्ण होगी। दूसरा मुहूर्त महाराज जो प्रदोष काल में स्थित है, वह समय परिवार के सहित विधि विधान से गणेश, महालक्ष्मी, कुबेर का पूजन करने का मुहूर्त है। वह मुहूर्त सर्वोत्तम मुहूर्त कहा गया है। पाँच बजकर तेईस मिनट से लेकर के और सात बजकर ग्यारह मिनट का यह मुहूर्त सर्वोत्तम मुहूर्त है। इसमें परिवार सहित विधि विधान से गणेश, लक्ष्मी, कुबेर, रिद्धि सिद्धि का और हनुमान जी का आह्वान करें, विधि विधान से पूजन करते हैं तो सारी मनोकामनाएं माता लक्ष्मी पूर्ण करती हैं। और इसमें ओम श्रीम महालक्ष्मी मम गृहे आगच्छ आगच्छ स्वाहा, इस मंत्र से 108 आहुति कमल गट्टे के बीज गूगल लेकर के हवन की सामग्री मिला करके यदि आहुति देते हैं घी का, देसी गाय का, तो आपके घर में धन की, लक्ष्मी की कमी नहीं होगी। आपके यहाँ लक्ष्मी जी स्थिर भाव से बनी रहेंगी। और महानिशा का पूजन कैसे करना चाहिए महाराज जी? तो महानिशा का पूजन जो होता है वो रात्रि में होता है, वह सिंह लगन में होता है। तो इस वर्ष में जो हम लोग पूजा कर रहे हैं, इसमें सिंह लगन जो है वह ग्यारह बजकर रात्रि में ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट रात्रि में लग रहा है सिंह लगन, और जाकर के दो बजकर के चार मिनट तक या महानिशा पूजा विधि विधान से मंत्र जागृति करना है, कोई जप करना है, कोई हवन करना है, किसी की साधना करनी है, कोई तपस्या करना है, वह सब आपका पूर्ण होगा, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। तो इसमें कैसे करें महाराज? इसमें आप हवन सामग्री तैयार कर लीजिए, गौ घृत ले लीजिए, हवन सामग्री पूरा विधि विधान से तैयार करके इसमें विशेष लक्ष्मी जी का पूजन होता है, इसलिए कमल गट्टे का बीज 108 से लेकर के 121 तक आप बीज ले लीजिए और गूगल ले लीजिए और साथ में बेल का गूदा ले लीजिए और उसके साथ में विधि विधान से लेकर के हम लोग जैसे तिल है, जौ है, चावल है, उसके बाद में धूप लकड़ी है, गुड़ है, ये सब सामग्री मिलाकर हवन सामग्री तैयार कर लेते हैं। तैयार करने के बाद में रोली, सुपारी, लौंग, इलायची, कलावा, धूप बत्ती, मीठा फल, माला सब लाएंगे ही। विधि विधान से हम प्रदोष काल में पूजन करेंगे ही। ऐसे ही सिंह लगन के समय भी आपको पूजन करने के बाद जो पूजन है उस पूजन के बाद में मंत्र को जागृत करना है और मंत्र की आहुतियाँ आपको कैसे देना है, माता लक्ष्मी जी का ध्यान करते हुए कैसे, ओम श्रीम महालक्ष्मी मम गृहे आगक्ष आगक्ष स्वाहा। इस तरह आप हवन में आहुति डालते रहेंगे अग्नि में और आप माता लक्ष्मी जी का स्वरूप ध्यान करते हुए आहुति करें। साथ में माला का जाप भी कर सकते हैं। हनुमान जी का जाप करना है तो ओम नमो हनुमते रुद्रावतराय सर्वशत्रु संहरणाय सर्वरोग हराय सर्ववशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। दूसरा मंत्र आपको जाप करना है तो महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्, इस मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। और चौपाई के रूप में बीज मंत्र जाप करना है तो विश्व भरन पोषण कर जोई ताकर नाम भरत अस होई, ये चौपाई भी 108 जाप कर सकते हैं, हवन कर सकते हैं। दूसरा चौपाई है जाके सुमिरन तेरी पुनासा नाम शत्रुघ्न वेद प्रकाशा। यदि हम विरोधियों में घिरे हुए हैं तो उनसे छुटकारा पाने के लिए ये मंत्र भी हम आप जाप करके कल्याणकारी मंत्र है और हवन करें। और हमारे घर में धन की कमी है तो मंत्र का आपको बता ही चुका हूं कि ओम श्रीम महालक्ष्मी मम गृहे आगक्ष आगक्ष स्वाहा, इस मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं। स्वाहा के जगह नमः लगा सकते हैं और बड़े प्रेम से आपकी सारी मनोकामना माता लक्ष्मी पूर्ण करेंगे करेंगे, आपको लाभ प्राप्त होगा। साथ में किसी प्रकार का हमें समस्या आ रहा है तो वह हनुमान जी दूर करते हैं, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और बहुत सरल उपाय लोग बताते हैं, कवन सुकाज कठिन जगमाही और जो नहीं हो ये तात तुम पाही। ये इस मंत्र का भी आप महानिशा पूजा में जागृत कर लेते हैं तो एक वर्ष में आप अपना अपने लोगों का कल्याण जरूर कर सकते हैं और आपकी सारी मनोकामना पूर्ण।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।